थकना को इंग्लिश में क्या कहते हैं ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। थकना को इंग्लिश में आप getting tired या get tired कह सकते हैं। getting tired या get tired. इसके अलावा एग्जॉस्ट होना को भी कई बार थकना के लिए इस्तेमाल किया जाता है, E X H O U S T. जैसे कि अगर आप ये कहना चाहें कि काम पर लंबे दिन के बाद मैं थक गया हूँ, तो आप कह सकते हैं after a long day at work I am getting tired. After a long day at work I am getting tired. या अगर आप ये कहना चाहें कि बच्चे आमतौर पर पार्क में घंटों खेलने के बाद थक जाते हैं, तो आप कह सकते हैं children usually get tired after playing for hours in the park. Children usually get tired after playing for hours in the park.
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।